यह बाइबल इन वानियर का हिंदी प्रक्रण है दोसो चौबी स्वान दिन केवल जीवित मत रहो, फूलो फलो आज कुछ लोग जीवन को शेक्सपियर मेकबैत की तीन चुडैलों की तरह बताते हैं दुगना, दुगना परिश्रम और परिशानी जीवन के प्रती मेरा द्रश्टिकून बदल गया जब एक मित्र ने बुधिमानी से मुझे बताया कि यह जीवन परिशानी सुधारने के अभ्यास की एक श्रंकला है इस जीवन में कभी भी हम परिशानियों की बिना नहीं होंगे यदि सभी चुनोतियों के बीच में आप स्थिती में फलना फूलना नहीं सीख सकते हैं तो आप कभी भी संतुष्टी नहीं पाएंगे सभोपदेशक के लिखक कहते हैं हर एक मनुष्य जिसे परमेशुर ने धन संपती दी हो और उसने आनन्द भोगने और उसमें से अपना भाग लेने और परिश्ट्रम करते हुए आनन्द करने की शक्ती भी दी हो यह परमेशुर का वर्दान है वर्तमान समय में जीवन का आनन्द लेना सीखिए यदि आप नहीं करेंगे तो जीवन बीतता जाएगा और आप कभी भी उसका आनन्द नहीं लेंगे जहां पर आप अभी हैं नीतिवचन 19.23-24 तक परमेशुर पर भरोसा करिए आदर और सम्मान करिए नीतिवचन के लेखक क्यानुसार परिशानी का उत्तर है परमेशुर का भय अर्थात परमेशुर के साथ एक संबंद में जीना उन पर भरोसा करना उनका आदर और सम्मान करना वह लिखते हैं यहुआ का भय मानने से जीवन बढ़ता है और उनका भय मानने वाला ठिकाना पाकर सुखी रहता है उस पर विपती नहीं पड़ेगी वह आगे परिशानी के कुछ कारण बताते हैं इस लेखांश में आलस को भविष्य में आने वाली परिशानी का एक कारण बताया गया है आलसी मनिश्य शीत के कारण हल नहीं जोतता इसलिए कटनी के समय वह कुछ नहीं कर पाता नमबर दो आलोचना ठठा करना एक प्रकार की दोश दर्शिता है, आज हमारी संस्कृती में यह बहुत ही सामान्य बात है, यह चर्च को भी प्रभावित कर सकता है, लेकिन यह एक अच्छी चीज नहीं है, यह सिर्फ परिशानी को लाता है नमबर तीन, दुएश बेइमानी परिशानी का दूसरा कारण है, यह लूटना शरम और अपमान को लाता है, बुरी साक्षी नियाय को ठठों में उडाती है और दुष्ट लोग अनर्थ काम निगल लेते हैं नमबर चार, पदार्थ निंदा दाखमदू ठठा करने वाला और मदीरा हला मचाने वाली है, जो कोई उसके कारण चूक करता है, वह बुद्धिमान नहीं लोगों के शराब पीने के कारण बहुत परिशानी होती है, समाज में बहुत से अपराद जो होते हैं, वह शराब या ड्रग्स के प्रभाव के कारण होते है नमबर पांच, जगडा मुकदमे से हाथ उठाना पुरुष की महिमा ठहरती है, परन्तु सब मूड जगडे को तयार होते है परमेश्वर, आपका धनिवाद क्योंकि आपके साथ एक संबंद, जीवन और संतुष्टी दिलाता है मेरी सहायता कीजिए कि अनावश्यक परिशानी के कारणों से मैं दूर रहूं नया नियम, पहला कुरंथियों, साथ का सत्रा से पैंतीस पूरी तरह से परमेश्वर के लिए समर्पित रहें हमारी पीडी के साथ मुख्य परिशानी है चिंता और सूची में न होना जो नियमित रूप से तुलना करने और वंचित रहने के डर से आता है वंचित रहने के डर का उत्तर मिलता है उन शब्दों में जिससे पॉलूस आज के लिए खांश किश्रुवात करते हैं जैसा प्रभू ने हर एक को बाटा है और जैसा परमेश्वर ने हर एक को बुलाया है वैसा ही वह चलें पॉलूस सिध्धान्त को बताते हैं जिससे उनकी सभी प्रार्थ्राएं बहती हैं एक नए मसी को उस तरह से रहना चाहिए जैसे वह तब थे परिवर्तित होने के समय पर वह तीन उधारन देते हैं विवहा, खतना और दासत्व इतिहास के अनुसार प्रथम मसीही एक छोटी संस्था थे और दासत्व को समाप्त करने के पद पर नहीं थे किन्तु यह व्यापक रूप से लागू होता है जब तक उनका कार्य गैर कानूनी या अनैतिक न हो जो मसीही बनते हैं उन्हें अपनी नौकरी नहीं छोड़नी चाहिए जब तक किसी नए काम में उन्हें एक स्पस्ट बुलाहट नहीं मिलती है परमेशवर आपको वस्तूओं में बुलाते हैं ना कि उनसे बाहर पॉलूस लोगों को बचाना चाहते हैं इस जीवन में बहुत से परिशानियों से अनावश्यक रूप से अपने जीवन को जटिल मत बनाईए उनकी सबसे बड़ी चिंता जैसे ही वह विवाह और कुवारा रहने के प्रश्न को देखते हैं यह परमेशवर के लिए पूरी तरह से समर्पित रहना है आपके जीवन का सबसे उचा लक्षे पॉलूस कुवारा रहने के लाब को लिखते हैं निश्य थी इश्य कुमारे थे और उन्होंने इस तथी के बारे में बताया कि कुछ लोगों के लिए इच्छा विरुद है जबकि दूसरों के लिए यह राज के लिए एक चुनाव है इच्छा विरुद विवाह न करना मुश्किल और दर्दनाक विशय है लेकिन मत्ची 19 में इश्य इस बारे में नहीं बता रहे हैं नाहीं यहां पर पॉलूस इस बारे में बता रहे हैं यह अस्थाई या स्थाई हो सकता है विवाह न करने का नुक्सान स्पष्ट है शायद से कुमारे मसीहियों के लिए तीन कठिन चीज़ें है पहला विवा में संगती से वंचित रहना और अकेला पन जो आ सकता है, दूसरा यौन संबंद की परिपूनता की कमी, तीसरा संतान का ना होना किन्तु यहां पर पॉलूस दो कारण भी देते हैं कि क्यों यह एक लाब हो सकता है नमबर एक, जीवन की संक्षिप्तता, वह लिखते हैं वियर्थ कार्य करने के लिए कोई समय नहीं है इसलिए अनावश्यक रूप से अपने जीवन को जटिल मत बनाईए, इससे सरल रखिए, विवा, शोक, आनंद, चाहे, जिस किसी में यहां तक की साधरन चीजों में भी और खरीददारी करने की अपनी दैनिक प्रक्रिया में भी, विश्व जिन चीजों के लिए आपको विवश्च करता है, उनके साथ जहां तक संबंध हो सावधानी से रहिए नमबर दो, वियावधान से स्वतंत्रिता, यह विशेश रूप से सताव के समय में लागू होता है, जो इस लेखांच के लिए संदर्ब प्रदान करता है, वर्तमान मुसिबत के कारण पॉलूस लिखते हैं, अंत में यह चाहता हूँ कि तुम्हें चिंता न हो, अविवाहित पुरुष प्रभू की बातों की चिंता में रहता है, कि प्रभू को कैसे प्रसन रखे, परंतु विवाहित मनुष संसार की बातों की चिंता में रहता है, कि अपनी पतनी को किस रीत मैं यह बात तुम्हारे ही लाब के लिए कहता हूँ, न कि तुम्हें फसाने के लिए, वरन इसलिए कि जैसा शोभा देता है, वैसा ही किया जाए, कि तुम एक चित होकर प्रभू के सेवा में लगे रहो। करता है, जैसा कि यह इशो के लिए था। कि याद दिलाता है कि अविवाहित रहने के लाभों को नजर अंदाज मत करिये। अविवाहित रहना उतना ही उचित है और यह बहुत फलदाई और परिपूर्ण करने वाला अनुभव हो सकता है। परमेश्वर हमारी सहायता कीजिए कि हर स्थिती में हम जीवन और संतुष्टी को पाएं। वह जीवन जीते हुए जो परमेश्वर को प्रसन करता है। खोने दीजिए कि हम परमेश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण में सही तरीके से जीएं। पुराना नियम सभुप देशक 4 का 1 से 6 के 12 तक काम और संबंद की आशिश का आनंद लीजिए। लेखक जीवन के खालिपन और इसकी विर्थता के विशे को जारी रखते हैं। नमबर एक, काम परिश्रम करने वाला चाहे थोड़ा खाई या बहुत तब भी उसकी नींद सुखदाई होती है नमबर दो, संबंद वहाँ आगे संबंदों के महतुपूर्ण महतू को बताते हैं विवाह, मित्रता और समो पहली यहाँ पर संगती है, एक से दो अच्छे हैं क्योंकि उनके परिश्रम का अच्छा फल मिलता है एक समो के रूप में कारी करना बहुत सक्षम हो सकता है दूसरा, आपसी सहयोग से लाब होता है क्योंकि यदि उनमें से एक गिरे तो दूसरा उसको उठाएगा परन्तु हाए उन पर जो अकेला होकर गिरे और उसका कोई उठाने वाला ना हो तीसरा, इसमें भौतिक और आत्मिक सहयोग का लाब है जो डोरी तीन धागे से बटी होती है, वह जल्दी नहीं तूटती एक मजबूत मितरता या एक मजबूत विवाहा की पूंजी है, तीसरी डोरी जिसके विशे में आज का लेखांश बताता है परमेशवर के प्रती पूर्ण समर्पन और परमेशवर का भय परमेश्वर हमारी सहायता कीजिए कि हम अनावश्यक परिश्रम और परिशानी से दूर रहें और परमेश्वर के प्रती पूरे समर्पित रहें केवल जीवित रहने के लिए नहीं लेकिन फलने फूलने और जीवन का आनंद लेने के लिए और जीवन की बहुत तायता का आनं करते हैं ये चीजों को देखने का एक दोश दर्शी तरीका है इर्शा विनाशकारी हैं लेकिन कभी-कभी एक छोटी सी स्वस्त पर्दा बहुत उतसाहित करती हैं आज का वचन पर जैसा प्रभु ने हर एक को बाटा है और परमिशर ने हर एक को बुलाया है वैसे ही वचले और मैं सब कलीसियाओं में ऐसा ही तहराता हूँ पहला कुरिंदियों साथ का सत्रा